नमस्कार बच्चों, मैं शिल्पी जायसवाल। आज हम लोग फिर से अपनी अरहुल हिंदी पाठमाला क्लास फिफ्थ के चैप्टर नंबर फिफ्टीन, जिसका नाम है राष्ट्रीय पर्व देश का गौरव, को लेकर उपस्थित हैं। बच्चों, ये जो चैप्टर है, ये चैप्टर हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। क्यों? इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये हमारी भारतीय संस्कृति से संबंधित है, हमारे भारतवर्ष से संबंधित है, हमारे देश के गौरव से संबंधित है, ठीक है। और हम भारतवर्ष में बहुत सारे पर्वों को हम लोग अलग-अलग धर्म के हिसाब से मनाते हैं। तो हिंदू धर्म के लोग हिंदू धर्म का त्यौहार मनाते हैं, पर्व मनाते हैं, मुस्लिम धर्म के लोग मुस्लिम पर्व का, को मनाते हैं। ऐसे अपने अपने धर्म के त्यौहार सभी मनाते हैं। हमारे भारतवर्ष में मिक्स संस्कृति है तो सभी अपने त्योहारों को मनाते हैं। लेकिन कुछ पर्व हमारे भारतवर्ष में हैं जिसको हम सभी, सभी धर्मों के लोग मिलकर एक साथ मनाते हैं, एकजुट होकर मनाते हैं, ठीक है। वो कौन सा पर्व है तो बच्चों हम लोग वो देखते हैं कि भारतीय संस्कृति विश्व में महान कहलाई जाती है। ये सच बात है कि हमारे भारत की जो संस्कृति है वो पूरे विश्व में महान कहलाई जाती है, क्योंकि यहाँ अनेकता में एकता है। जैसा कि मैंने बोला कि यहाँ सभी धर्म के लोग एक साथ मिलकर रहते हैं और अपने अपने त्योहारों को मनाते हैं। बहुत से कहीं कहीं पर सभी अपने सभी अपने त्योहारों को एक दूसरे से के साथ बांटते हैं, खुशी मिलते हैं, मिलकर मनाते हैं। और विभिन्न धर्मों के विभिन्न पर्व हैं, मगर कुछ ऐसे पर्व हैं जिन्हें संपूर्ण राष्ट्र यानी पूरा भारतवर्ष मिलकर मनाता है, जो उन्हें राष्ट्रीय पर्व कहा जाता है, ठीक है। उन्हें हम क्या कहते हैं बच्चों? राष्ट्रीय पर्व कहते हैं। हमारे देश में तीन राष्ट्रीय पर्व हैं जो देशवासियों को एकता के सूत्र में बांधते हैं। ये कौन-कौन से राष्ट्रीय पर्व हैं, आइए हम देखते हैं। ये तीन पर्व हैं। पहला, स्वतंत्रता दिवस। जब हमारा देश आज़ाद हुआ था उसको हम स्वतंत्रता दिवस के नाम से मनाते हैं, है ना। दूसरा है गणतंत्र दिवस। जब हमारे भारतवर्ष में संविधान लागू हुए थे तो उस दिन को हम लोग गणतंत्र दिवस के नाम से मनाते हैं। फिर गांधी जयंती यानी गांधी जी के बर्थडे को सेलिब्रेट करते हैं। ये तीन हमारे जो हैं ये हमारे राष्ट्रीय पर्व हैं, ठीक है बच्चों। अब हम लोग इस पाठ के माध्यम से इन तीनों राष्ट्रीय पर्वों को पढ़ेंगे जिसको हम सब सभी धर्म के लोग एकजुट होकर मनाते हैं, ठीक है।
अब एक और चीज़ देखिए कि भारतीय संस्कृति विश्व में महान कहलाती है। बच्चों, हमारे जो भारतवर्ष की जो संस्कृति है, हमारा पहनावा उढ़ावा, हमारे रहन सहन का तरीका, हमारे खान पान के तरीके, हमारा जो धार्मिक है, धार्मिक चीज़ें हैं, इन सभी, ये सभी चीज़ों के लिए जो विश्व के लोग हैं, जो फॉरेनर्स हैं, बाहर के लोग हैं, वो अट्रैक्ट होते हैं हमारे भारतवर्ष की संस्कृति से। इसका मुख्य कारण है अनेकता में एकता। क्यों? क्योंकि यहाँ अलग अलग तरीके के चीज़ें दिखती हैं। मतलब मुस्लिम फेस्टिवल्स को भी कितने अच्छे से सेलिब्रेट करते हैं, हिंदू फेस्टिवल्स को भी सेलिब्रेट करते हैं और हर एक प्रांत में, यानी कि हर एक स्टेट में, हर एक जगह पर थोड़े थोड़े दूर पर हमारे भारतवर्ष में हमारे कल्चर्स चेंज होते जाते हैं थोड़े थोड़े बदलाव आता है। तो इसी, इन सब चीज़ों की वजह से क्या होता है बच्चों, हमारे भारतवर्ष में अनेकता में एकता है है ना? यहाँ अनेक धर्मों, जातियों के लोग मिलकर रहते हैं। भले ही कोई पंजाब, कोई बंगाल या कोई दूसरे राज्यों से हो, सब पह, का पहनावा, भाषा, खान पान, त्यौहार, परंपराएँ भिन्न हैं अलग अलग हैं, सबकी अलग अलग हैं। फिर भी सब एक ही नाम से जाने जाते हैं, वो और वह नाम है भारतवासी, ठीक है? तो हमारा जो भारतवर्ष है अलग अलग तरीके से लोग देखो जैसे कि गुजरात में साड़ियाँ कैसे पहनते हैं, सामने आज सीधा पल्लू करके पहनते हैं, नॉर्थ में उल्टा पल्लू करके पहनते हैं, फिर बंगाल में बंगाली स्टाइल की साड़ी होती है, साड़ी ही कितने तरीके से पहनी जाती है। महाराष्ट्र में महाराष्ट्रियन स्टाइल की साड़ी होती है। तो ये आप भी देखते हो ना कि एक सिंपल सी साड़ी ही को आप ले ले लो तो साड़ी को अलग अलग स्टेट में अलग अलग जगह पर कितने डिफरेंट डिफरेंट तरीके से पहनते हैं। तो बाकी चीज़ों में खान पान में भी अंतर है। हर एक स्टेट का अपना अलग स्पेशल खाने की चीज़ें हैं, स्पेशल संस्कृति है, स्पेशल हर चीज़ है। तो हमारा भारतवर्ष क्या हुआ? तो आपने देखा हमारा भारतवर्ष क्या कर रहा है, विभिन्नता में एकता रखता है, है ना। फिर जो है, फिर फिर भी भारत सब, भारत सभी इसको एक नाम से जानते हैं, भारतवासी के नाम से जानते हैं। जब आप बाहर जाओ, इंडिया के बाहर जाओ, तो लोग क्या कहेंगे, भारतीय हैं, भारतवासी हैं। ये नहीं कहेंगे कि गुजरात के हैं या यूपी के हैं या एमपी के हैं, महाराष्ट्र के हैं, नहीं। वहाँ पे कैसे कहते हैं, भारतवासी हैं। भारत, इंडिया के बाहर जब जाओगे तो आपको भारतवासी के नाम से जाना जाएगा, ठीक है। भारत देश में लोग अपनी अपनी धर्म मान्यताओं के अनुसार त्यौहार मनाते हैं। भारत में क्या है, अपने अपने धर्म और उसमें जो मान्यता है उसके अनुसार ही त्यौहार को मनाते हैं, जो कि उनके धार्मिक व सामाजिक पर्व होते हैं। मगर कुछ त्यौहार ऐसे होते हैं जिन्हें संपूर्ण राष्ट्र मिलकर मनाता है। जैसे कि मैंने पहले भी बताया कि भारत में सभी अपने अपने धर्म के त्यौहार मनाए जाते हैं, लेकिन बहुत से आ, हमारे भारतवर्ष में तीन त्यौहार हैं जो राष्ट्रीय पर्व कहलाते हैं और समस्त भारतवासी उसको जो है क्या करते हैं, एक साथ मनाते हैं। और ये पर्व सारे भारतवासियों को, समस्त भारतवासियों को एक धागे में पिरोकर सुंदर माला का निर्माण करते हैं। क्या करते हैं? सुंदर माला का निर्माण करते हैं, ठीक है। जैस जिस प्रकार से एक माला में विभिन्न प्रकार की मोतियां होती हैं, जरूरी नहीं है कि माला रेड है तो पूरी मोतियां रेड, मल्टी शेड की भी आप माले पहनते हो, है ना बच्चों। तो उसमें क्या अलग अलग कलर के माला होते हैं, तो वो कलर डिफरेंट है लेकिन एक धागे में पिरोए हैं। वैसे ही हम भारतवासी भी हैं जो अलग अलग रंग के, अलग अलग संस्कृति के, अलग अलग मान्यताओं के हैं, लेकिन फिर भी एक धागे में पिरोए हुए हैं। तो हमारे भारत देश में तीन राष्ट्रीय पर्व मनाए जाते हैं। कौन कौन से हैं? स्वतंत्रता दिवस, गणतंत्र दिवस और गांधी जयंती। ये तीन हमारे राष्ट्रीय पर्व हैं जिसको हम मनाते हैं, ठीक है बच्चों। अब स्वतंत्रता दिवस, सबसे पहले हम किसको पढ़ेंगे? स्वतंत्रता दिवस को पढ़ेंगे। यह दिवस हमारी स्वतंत्रता का दिवस है, यानी इस दिन हमारा भारतवर्ष अंग्रेजों की गुलामी से आज़ाद हुआ था, इंग्लैंड से आज़ाद हुआ था, ठीक। इसलिए इसको स्वतंत्रता यानी आज़ादी का दिन कहा जाता है। पंद्रह अगस्त का हर हर पंद्रह अगस्त का दिन हर साल स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। पंद्रह अगस्त का दिन हर साल स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाता है। हमारा देश अंग्रेजों की गुलामी से मुक्त हुआ था। कब हुआ था बच्चों? पंद्रह अगस्त को। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हमारे भारतवर्ष के प्रथम प्रधानमंत्री, पहले प्रधानमंत्री कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू। प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने लाल किले पर झंडा फहराया था। पहली बार झंडा फहराया गया था उन्नीस सौ सैंतालीस को पंद्रह अगस्त की डेट में। तब से लेकर आज तक यह दिन स्वतंत्रता दिवस के नाम पर हमारा राष्ट्रीय पर्व बन गया। इस दिन का मुख्य समारोह भारत की राजधानी दिल्ली में लाल किले में होते हैं। किले किले के प्र, प्रा, किले के प्राचीर पर हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री ध्वजारोहण करते हैं। ध्वजारोहण का मतलब क्या होता है? ध्वज को यानी झंडे, ध्वज मतलब झंडा, रोहण मतलब फहराना, तो झंडे को फहराते हैं और राष्ट्रगान के साथ तिरंगे को सम्मानित किया जाता है। राष्ट्रगान करते हैं और अपने तिरंगे को, अपने झंडे को हम लोग क्या करते हैं? सम्मानित करते हैं, उसे सम्मान देते हैं। और उसके बाद सरकार द्वारा किए गए कार्यों के विषय विषय में प्रधानमंत्री जी जनता को बताते हैं। क्या करते हैं? अपनी जनता को बताते हैं, जितनी जो पॉलिसीज़ निकालते हैं वो सारी चीज़ें। इसके अतिरिक्त आगामी वर्ष की आयोजनाओं को भी बता, को भी जनता के सामने घोषित किया जाता है। आगामी मीन्स आने वाली वर्ष की जो योजनाएँ हैं उसको भी क्या करते हैं? जनता के सामने घोषित किया जाता है। फिर क्या है बच्चों? भारत की राजधानी कौन है? राजधानी दिल्ली। भारत की राजधानी के अतिरिक्त सभी राज्यों में भी यह पर्व धूमधाम से मनाया जाता है, है ना बच्चों? अपने भारतवर्ष में हम लोग मनाते हैं ना, यहाँ पे भी हम लोग सब लोग मनाते हैं, है ना? झंडा फहराते हैं, स्कूलों में थोड़ा कल्चरल फंक्शन होते हैं इसमें, है ना? तो विद्यालयों, कार्यालयों में एक दिन पहले स्वतंत्रता दिवस मना लिया जाता है, क्योंकि इस दिन संपूर्ण देश में अवकाश होता है। एक दिन पहले मना लिया जाता है क्योंकि पूरे देश में पंद्रह अगस्त को अवकाश यानी छुट्टी होती है। यह पर्व आपसी भाईचारे, देश प्रेम तथा देशभक्ति का संदेश देता है। इस दिन हम उन अमर शहीदों को भी याद करते हैं। उन अमर शहीदों को कौन से? जिन्होंने आज़ादी दिलाई थी। याद करते हैं जिनके कारण हम यह, हमें यह दिन मिला। कौन थे? भगत सिंह, है ना? ऐसे बहुत सारे लोग थे। जे नई दिल्ली में स्थित अमर जवान ज्योति पर देश के दिग्गज नेता पुष्पांजलि अर्पित करते हैं, मतलब पुष्पांजलि वहाँ पर चढ़ाते हैं, अर्पित करते हैं, करके वीरों को श्रद्धांजलि देते हैं। तो इस प्रकार से हम अपने किसको पंद्रह अगस्त को मनाते हैं, जिस दिन हमारा भारतवर्ष आज़ाद हुआ था। ठीक है, लाल किले पे मनाया जाता है, वहाँ पे प्रधानमंत्री वहाँ पे ध्वजारोहण करते हैं, है ना, और अपनी पॉलिसीज़ बताते हैं, अपने देश को, अपने कार्यों के बारे में अपने देश को बताते हैं और संबोधित करते हैं। फिर दूसरा है गणतंत्र दिवस। पहला हमने स्वतंत्रता दिवस पढ़ा, अब है दूसरा बच्चों क्या है? गणतंत्र दिवस। ठीक है, अब गणतंत्र दिवस में क्या हम लोग देखेंगे, क्या क्यों मनाया जाता है? स्वतंत्रता दिवस के समान, यानी गणतंत्र दिवस स्वतंत्रता दिवस के समान गणतंत्र दिवस भी हमारा राष्ट्रीय पर्व है, ठीक है। हमारी स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद जब भारत पूर्ण गणराज्य बना तो हमारा अपना संविधान बना। हमारे भारत में क्योंकि बच्चों देखो हर वही चीज़ सबसे सही और सटीक चलती है जहाँ पे नियम और कानून होते हैं। तो संविधान से ही सारे नियम और कानून बने, तो इसलिए उसका बनना ज़रूरी था। तो इस दिन गणतंत्र दिवस के दिन हमारे भारतवर्ष का संविधान बना। 26 जनवरी 1950 को हमारा संविधान लागू हुआ था। इस दिन को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस दिन भारत को संपूर्ण प्रभुसत्ता संपन्न राज्य घोषित किया गया, यानी इस दिन भारत को संपूर्ण प्रभुसत्ता यानी पूर्ण रूप से आज़ाद है और जितने भी हमारे जो भी आदेश हैं, जो भी है, हम उसको खुद से ले सकते हैं, हम किसी पर डिपेंड नहीं हैं। घोषित किया गया। गणतंत्र दिवस हमें 26 जनवरी 1930 का स्मरण कराता है, क्योंकि इस दिन नेहरू जी की अध्यक्षता में पहली बार स्वतंत्रता दिवस मनाया गया था। ठीक है। अब भारत की राजधानी दिल्ली में राजपथ विजय चौक, कहाँ मनाया जाता है? विजय चौक राजपथ पर विशेष कार्यक्रम प्रस्तुत किया जाता है। प्रधानमंत्री अपने संपूर्ण मंत्रिमंडल के साथ, यानी जितने भी मंत्रिमंडल हैं प्रधानमंत्री के, उनके अंडर में काम करते हैं, उनके साथ देश के राष्ट्रपति का स्वागत करते हैं। विजय चौक से लाल किले का किले तक परेड जाती है। तीनों सेनाएँ, तीनों सेनाएँ कौन सी हैं बच्चों? जल, थल और वायु सेना, सेनाएँ राष्ट्रपति को सलामी देती हैं और 21 तोपों की सलामी दी जाती है। ठीक है। विभिन्न राज्यों की झांकियाँ अपने अपने राज्य की सर्वश्रेष्ठ कला का प्रदर्शन करती हैं। विभिन्न राज्यों की झांकियाँ मतलब अपने अपने देश के अपने अपने राज्यों की जो झांकियाँ हैं, स्पेशल चीज़ है, उसका सर्वश्रेष्ठ कला का प्रदर्शन किया जाता है। सर्वश्रेष्ठ झांकी को पुरस्कृत यानी उसको इनाम दिया जाता है, किया जाता है। विद्यालयों के छात्र भी अपना कार्यक्रम प्रस्तुत करते हैं यहाँ पर। और देश देखिए ऐसे ये जो है सलामी दी जाती है, परेड होती है। ठीक है। फिर विद्यालयों के आ, फिर देश के सैनिकों को राष्ट्रपति द्वारा परमवीर चक्र तथा अशोक चक्र प्रदान किए जाते हैं। बहादुरी के लिए बच्चों को भी पुरस्कृत किया जाता है। यह हमारे भारतवर्ष के गर्व तथा सम्मान का प्रतीक है। ठीक है? तो इस प्रकार से हम लोगों ने दो राष्ट्रीय पर्व को पढ़ा और समझा कि उस दिन क्या क्या चीज़ें की जाती है। ठीक है? अब है नेक्स्ट हमारा है गांधी जयंती। तो बच्चों, गांधी जयंती राष्ट्रपिता राष्ट्रपिता हमारे कौन है? महात्मा गांधी जी, जिनको हमारे राष्ट्रपिता कहा जाता है। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का जन्म 2 अक्टूबर 1869 को हुआ था, ठीक है? इनका, उनका जन्म प्रतिवर्ष गांधी जयंती के रूप में संपूर्ण देश में मनाया जाता है, यानी पूरे भारतवर्ष में मनाया जाता है। महात्मा गांधी अहिंसा के पुजारी थे। अहिंसा मतलब लड़ाई न करना, बिना लड़ाई के अपनी जीत हासिल करने के पुजारी थे। और इसी अहिंसा के बल पर उन्होंने फिरंगियों, फिरंगी मतलब अंग्रेज़ों को बाहर खदेड़ा और भारत स्वतंत्र हुआ था। गांधी जयंती को हम राष्ट्रीय पर्व के रूप में मनाते हैं। गांधी जी की स्मृति में देश भर में सभाएँ तथा सांस्कृतिक कार्यक्रम प्रस्तुत किए जाते हैं। गांधी जी की समाधि राजघाट पर हमारे देश के विशिष्ट नेता श्रद्धा सुमन भेंट करते हैं। हमारे देश में हमारे प्रधानमंत्री जी श्री नरेंद्र मोदी की जी के द्वारा 2 अक्टूबर 2014 गांधी जी के 145वें जन्मदिन पर को स्वच्छ भारत अभियान का आरंभ हुआ था। आ, किसके अंडर में किया गया था? शुरू किया था नरेंद्र मोदी जी ने किया था। जिस जिन जिसकी सम, समाप्ति गांधी जी के 150वें जन्म दिवस पर होगी। ठीक है? इस अभियान का मुख्य उद्देश्य देश को गंदगी से मुक्त कराना मतलब फ्री कराना और खुले में शौच को समाप्त करके शौचालयों का निर्माण करना। जैसे कि गाँव में लोग क्या खेतों में जाते हैं ना तो वो ख़त्म करके हर जगह शौचालय हो और वहाँ पे लोग जाएँ, ये इसका निर्माण करना। गांधी जी स्वच्छता प्रिय थे। उनका कहना था कि आज़ादी से महत्वपूर्ण स्वच्छता है। आज़ादी से महत्वपूर्ण स्वच्छता, साफ सफाई है। गांधी जी ने समाज के अपेक्षित तथा दलित लोगों को समाज में बराबरी का स्थान दिलाने दिलाने का भर भरसक प्रयास किया मतलब भरपूर प्रयास किया था और वे छुआछूत के घोर विरोधी थे। जैसे कि पहले के ज़माने में लोग क्या करते थे, जो पिछड़ी जाति के लोग थे, उनको छूते नहीं थे, उन्हें अछूत मानते थे। तो इन सब चीज़ों के घोर विरोधी थे गांधी जी, उन्हें ये चीज़ें बिल्कुल नहीं पसंद थी। ठीक है? इन निम्न वर्ण के लोगों को उन्होंने हरिजन का नाम दिया, हरिजन का नाम दिया। और ये हमारे हमारे ये तीन राष्ट्रीय पर्व राष्ट्रीय एकता के प्रेरणा स्रोत हैं। ये पर्व हमारे अंदर नवीन उमंग, साहस और जोश लाते हैं। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे हमारा चैप्टर आज फिनिश हो रहा है और ये चैप्टर ख़त्म होने के बाद आपको मैं यही आशा करूँगी कि आपको अपने देश के तीन राष्ट्रीय पर्व के बारे में पता चल जाएगा। आज आप इसको अपने लाइफ टाइम अपने जहन में रखोगे कि तीन ऐसे पर्व हैं हमारे भारतवर्ष के अंदर जिसको पूरा भारतवर्ष, संपूर्ण भारतवर्ष एकजुट होकर मनाता है। बाकी जो कल हमारे अपने जाति के, अपने धर्म के जो फेस्टिवल्स हैं तो वो तो हम लोग अलग-अलग मनाते हैं, सेपरेट होकर मनाते हैं। बट ये तीन ऐसे फेस्टिवल्स हैं जिसको हम लोग सभी हिंदू हो, मुस्लिम हो, कोई भी धर्म के हो, कोई भी जाति के हो, वो सब मनाते हैं। इसमें कोई जो है इस बांटा गया नहीं है कि इसको हिंदू मना सकते हैं, मुस्लिम नहीं, उसको मुस्लिम मना सकते हैं, हिंदू नहीं, ऐसा कुछ भी इसमें नहीं है। ठीक, तो स्वतंत्रता दिवस हमारा जो है पंद्रह अगस्त है, इस दिन हम स्वतंत्र हुए थे। गणतंत्र दिवस में हमारे संविधान लागू हुए थे छब्बीस जनवरी को। फिर दो अक्टूबर गांधी जी के जन्म दिवस के रूप में मनाते हैं। तो ये तीन हमारे राष्ट्रीय पर्व हैं, इसको आप हमेशा याद रखना कि कोई पूछे राष्ट्रीय पर्व कौन-कौन से, तो आप इजीली आप इन तीनों का नाम ले सकते हो। ठीक है, अब ये आता है आपका देखिए शब्दार्थ। अब इन शब्दार्थ को आपको अपनी नोटबुक में कंप्लीट करना है। ठीक है बच्चों, आशा करती हूँ अच्छे से आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा। बहुत अच्छे से आप इसको रीड करना, रीड करने के बाद आप इसका वीडियो भी देखना और वीडियो देख करके तब फिर आप इसके क्वेश्चन आंसर्स एक्सरसाइज अपनी नोटबुक में करेंगे, जिसकी वजह से ये चैप्टर आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। ठीक है, धन्यवाद बच्चों।